हम्हाँ हम प्रोड़न जैसे कि आप जानते हैं कि मैं एक हेल्थ कंसर्टेंट एड प्राउट बिजनेस ओनर हूं विद फॉर इवर लिविशंग प्रोड़क के साथ हम जो भी प्रोड़क्ट के बारे में नौलिज देते हैं वह हम यूटूब के थ्रू आपको बताते हैं तो YouTube में जैसा हमें मेरा एक नीज है नीज हमारा एक topic है कि हम forever पे किसी भी product के बारे में बीमारी के बारे में आपको जानकरी देते हैं उसी तरह अगर आप भी अपना वीडियो बना रहे हैं तो आपको भी किसी नीज की या किसी विशेश topic की जरूत होती है जिससे क्या हो कि आपके जो भी आपने YouTube पे बनाया है वो आप लोगों को पहुचा सकें या उनको बता सकें तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि YouTube पे जब भी आप कोई content बनाते हैं तो उसके लिए intro कैसे बनाएं क्योंकि intro बहुत important होता है आपके channel को reach कराने के लिए आपको present करने के लिए फिर हम सुरू करते हैं कि intro कैसे बनाते हैं आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि intro आप canva पे कैसे बना सकते हैं तो इसके लिए हमें canva पे चलना पड़ेगा canva pro पे तुरू मैं आपको सिखाने वाली हूँ कि आप अपना intro कैसे बनाएं तो अगर आप channel पे पहली बार है तो channel को subscribe कर लिजिए और विशेज बात ये धहान रखें कि जब canva pro या कोई भी intro बनाते हैं तो intro की size ज्यादा लंबी ना हो maximum to maximum आप 6 second की आप अपने intro बना सकते हैं जिसमें आप अपना नाम दिखा सकते हैं आप किस company के लिए या किस product के लिए या किस needs पे काम कर रहे हैं उसके बारे में आप पता सकते हैं और अपने चैनल को subscribe करने के लिए लोगों को invite कर सकते हैं तो यह शुरू करते हैं कि canva पे हम intro कैसे बनाते हैं या हम कैसे तयार करते हैं Hello friends, so आपको intro बनाने के लिए canva बहुत ही अच्छा एक app है जो आपको very easy तरीके से आपका intro त्यार कर देता है YouTube चैनल का तो canva को आपको पहले upload करना है और sign in करना है तो canva आप में जब हम open करते हैं तो हम पाते हैं कि जो इसका view आता है उसमें आपके पास बहुत सारे pamphlet आते हैं जिनके तुरू आप easy से अपना canva pro पर अपना intro त्यार कर सकते हैं तो canva pro पर पहले आप यहाँ पर open करेंगे और open करने के बाद जब आप search में search option पर click करेंगे तो search option पर आप क्योंकि YouTube की YouTube इंट्रो बना रहे हैं क्या बना रहे हैं आप YouTube इंट्रो तो जब आप YouTube इंट्रो पर search करते हैं तो आप देखेंगे कि canva आपको बहुत सारे pamphlet देता है आपके design के अनुसार जो यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे होंगे कि 6000 से भी जादा pamphlet हैं जिसके तुरू आप अपना intro त्यार कर सकते हैं यहां रखिये कि जो आपका intro है maximum to maximum five to six seconds का हो तो इसमें से आप कोई भी intro त्यार कर सकते हैं अपने थ्रू तो जैसे यहाँ पर purple है purple elegant है gold है blue है Welcome to my black cyber है तो मैंने यहाँ पर इस पर क्लिक किया black cyber पर black cyber पर click करने पर वह आपका पैंप्लेट ओपिन हो जाएगा और आप इस पैंप्लेट की थ्रू अपना चैनल या अपना यूटूब का इंट्रो बना सकते हैं जैसे कि आप देख रहे होंगे यहाँ पर सब्सक्राइब का वीडियो सब्सक्राइब का जो बटने वो पहले से ही है अगर आप यहाँ पर र जाते हैं वो यहाँ पर ले लेता है अभी जैसे कि आपको पता है कि इंट्रो त्यार हो गया है लेकिन हमें अपना इंट्रो में अपना नाम चाहिए वेलकम टू माई चैनल या वेलकम टू माई चैनल यहाँ पर आप अपना नाम रिखना चाहते हैं तो यहाँ पर आप दे आप add a heading, add a heading डालते हैं, यहां जैसे मैंने लिखा, welcome to my channel, शालनी मेरे चैनल का नाम है, शालनी forever, शालनी यादो, forever, f-o-r-e-v-e-r, तो जैसे कि आप देख रहे होंगे, शालनी यादो, forever, यहां पर मैंने अपना नाम भी mention कर दिया, और यहां से आप move करा सकते हैं, कि आपको कहां पर आपका यह नाम या जो भी आप यहां पर करना चाहरे हैं, जो भी नाम आप देना चाहरे हैं, वो आप कहां पर प्लेस करना चाहते हैं, और जो अन्नीट चीजे हैं, वो आप यहां से डिलीट भी कर सकते हैं, यहां पर select करिए, डिलीट option पर क्लिक करिए, यह देख सकते हैं इसमें music add करने के लिए आपको काइनबस्टर पर फ्री में music मिलता है उस sound को आप add कर सकते हैं सो चलिए आप भी बनाएगे अपना new youtube channel with new intro के साथ let's grow with forever family अगर आप मेरी चैनल पर पहली बार आए हैं तो subscribe जरूर कर लिजे शालनिया दो forever को okay take care everyone क्रूंगे एल इन बभी ने चैनल Clay जळें पने घ्रने करा लार आप22